हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपको बताऊंगा कि BakrikeBachekoMarneSeKaiseBachaye। यदि बकरी के बच्चे को दस्त हो जाते हैं या उसकी वजह से बकरी के बच्चे सबसे ज़्यादा उनकी डेथ होती है। और बहुत ही इस तरह की जो बकरी पालक है उनके बार बार इस तरह कमेंट्स आ रहे हैं कि सर हमारे बकरियों के बच्चों को बहुत ही ज़्यादा हमें भारी नुकसान उठाना पड़ रहा है कि बकरी के बच्चे बहुत ज़्यादा ख़त्म हो रहे हैं, उन्हें डायरिया होता है, दस्त होता है, वह रुक भी नहीं पाता है और उसकी वजह से उनकी मौत भी हो जाती है। या कई बार जो डायरिया व दस्त है तो उसकी वजह से वह जो बकरी के बच्चे हैं वह कमज़ोर भी हो जाते हैं, यानी बहुत ही ज़्यादा ऐसा लग रहा है जैसे कोई कुपोषण का शिकार हो चुका है। तो इसके लिए हमें क्या करना चाहिए जिससे कि हमारे बकरी के बच्चे मरे भी नहीं और हमारे बच्चे स्वस्थ रहें। तो इसके लिए आपको क्या करना चाहिए, क्या देना चाहिए, आज की वीडियो के अंदर मैं आपको पूरी डिटेल से बताऊंगा। मैं बताऊंगा कि सिर्फ आप ये तीन काम कर लो और आप अपनी बकरी के बच्चे को आसानी से मरने से बचा सकते हैं, जो भी यदि आपके बच्चों को दस्त होते हैं। चैनल पर पहली बार आए हैं, पहली बार जुड़े हैं तो पहली बार चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ में बेल आइकन और ऑल वाला ऑप्शन दबाएं। आपको पता है कि चैनल पर सही, सटीक और साइंटिफिक मेथड से आपको जानकारी दी जाती है ताकि आपके भेड़ हो या बकरी हो उनमें किसी भी तरह का कोई नुकसान हो आते लाइक दोस्तों के साथ शेयर जो किया करें। देखो बकरी के बच्चे हैं, यदि जो Goat Farming करते हैं उन्हें सबसे ज़्यादा नुकसान होता है, क्योंकि यदि वही जब ख़त्म हो जाएंगे तो उनको क्या से मुनाफा ले पाएंगे और कैसे उनके बकरियों की ग्रोथ कर पाएंगे या उनकी संख्या बढ़ा पाएंगे। तो इसके लिए आपको एक तो बहुत ही ज़्यादा सावधानी रखनी है। एक तो आप अपने उन जो बकरी के छोटे बच्चे होते हैं उनको आपको बहुत ज़्यादा आपको ध्यान में रखना है कि वो क्या खाते हैं, क्या पीते हैं, क्योंकि कई बार क्या होता है कि वो मिट्टी खाना स्टार्ट करते हैं कि वो दूध तो पीते हैं, दूध पीते पीते क्या होता है कि उन्हें जो मिट्टी खाने की आदत पड़ जाती है या उसके अंदर पेट में वर्म्स हो जाते हैं या अदर कोई दिक्कत हो सकती है, तो उसकी वजह से वह बकरियां हैं, बच्चे हैं, उनमें डेथ होने का कारण सबसे ज़्यादा ये भी होता है। साथ में किसी भी तरह का यदि कोई इंडाइजेशन या डाइजेशन यदि गड़बड़ा गया है, कोई भी इस तरह की दिक्कत हो गई कि आपके बकरी के बच्चे हैं यदि कुछ खा लिया या कुछ इस तरह की चीज़ पी ली, थोड़े बड़े हो गए उसमें, तो उसमें क्या होता है कि पेट में से पानी सा भर जाता है, तो उस स्थिति में तो और ही दिक्कत हो सकती है, पेट में पानी भर जाना, वह बीमारी दूसरी हो सकती है, तो उसकी वजह से हो सकता है। लेकिन उसमें क्या है कि आप अपने वेटरनरी को बुला करके आप उसे ट्रीटमेंट करवा सकते हैं। लेकिन कई बार क्या होता है कि इस तरह की दिक्कत होती नहीं है, सिर्फ पतला पतला डायरिया करते हैं, वह करती रहती हैं और दूध भी पीते रहते हैं, लेकिन फिर उनकी अचानक मौत हो जाती है। तो इसके लिए सबसे पहले मैं आपको एक तो बताना चाहता हूँ कि इसके लिए आपको करना क्या है, क्या देना चाहिए। देखो सबसे पहले तो आपको जिस प्रकार से एक पेनाक्यूर जो टेबलेट आती है जिसके अंदर साल्ट आता है फेनबेंडाजोल, जो कि एक 150 mg की एक टेबलेट आती है जिसके अंदर साल्ट आता है फेनबिंडाजोल। तो ये जो फेनबिंडाजोल की 150 mg की जो टेबलेट आती है वह टेबलेट आप अपने जो बकरी के जो छोटे बच्चे होते हैं, जिस प्रकार से पंद्रह एक महीने का हुआ, दो महीने का हुआ, तो उस स्थिति में आपको क्या करना है कि जो ये एक टेबलेट आती है, यदि बकरी के बच्चे बहुत ज़्यादा छोटे हैं तो उस स्थिति में इस टेबलेट के आपको तीन टुकड़े कर लेने। ये छोटी सी टेबलेट है 150 mg की, तो आप 50 mg यानी तीन टुकड़े कर लिए तो 50 mg की खुराक बन गई। तो ये 50 mg की खुराक जो बकरी के बच्चे दो से तीन महीने के हैं उन्हें आप दे सकते हैं। या जैसे बिल्कुल ही जिस प्रकार से 20-25 दिन के हैं तो इसे एक टेबलेट के आपको चार टुकड़े भी कर सकते हैं, लेकिन आप चार टुकड़े से आपको इतना रिजल्ट नहीं मिल पाएगा, आप तीन टुकड़े कर लें। एक टुकड़ा आप उन्हें कभी भी किसी भी समय आप उस बकरी के बच्चे को पिला दें, पानी में घोल करके या वैसे डायरेक्ट आप उसे खिला दें, लेकिन उसके पेट में जाना चाहिए। तो आपको ये एक पेनाक्यूर 150 mg की टेबलेट एनी टाइम अपने पास रखना चाहिए। कई बार क्या होता है कि इस पेन विंडाजोल से ही आपके जो बकरी के बच्चे हैं उनमें यदि डायरिया हो गया है तो ये देते ही तुरंत है डायरिया रुक जाता है, और वैसे ये सेफ रहती है, ज़्यादा नुकसान आपके बकरी के बच्चों को करती नहीं है, तो आपको दे सकते हैं। तो आप इसका उपयोग ज़रूर करना है, लेकिन ये ऐसा नहीं है कि इसको आप लगातार दो दिन तीन दिन दे सकते हैं, सिर्फ और सिर्फ आपको एक सिंगल डोज आपको देनी होती है। अब इनके साथ साथ आपको क्या करना है कि आपको अपने जो बकरी के बच्चे हैं उनको सरसों का तेल आपको देना है। आप सरसों का तेल कितना देना है, जिस प्रकार से बहुत ही छोटा है, जिस प्रकार से जिनका वजन ही दो से चार किलो है, तो उस स्थिति में आपको दो एम एल, जिस तरह से ये दो एम एल की सिरिंज आती है तो उसमें आपको भरा दो एम एल की सिरिंज से आपको उसमें तेल भरा सरसों का और आप उसे ओरली दे दें। तो ये सरसों का तेल आप उसे तीन दिन यानी दो दो एम एल तीन दिन आप उसे सरसों का तेल दे सकते हैं। या जो भेड़ जो बकरी के बच्चे बड़े हैं, जिस तरह से दो महीने के हो गए, तीन महीने के हो गए, यानी थोड़ी बड़े, तो उस स्थिति में उन्हें आप पाँच एम एल यानी पाँच एम एल सरसों का तेल पर डे, ऐसा नहीं है कि आपको लगातार देना, पर डे लगातार तीन दिन आपको उपयोग करना है। तीन दिन से ज़्यादा आप अपनी बकरी के बच्चे हैं उनको सरसों का तेल नहीं देना चाहिए। एक तो आपको मैंने बताया कि पेनाक्यूर टेबलेट, एक आपको सरसों का तेल ज़रूर जब भी इस तरह की स्थिति हो जाए तो आपको देना है। डोज जो बताई कि दो एम एल से लेकर के पाँच एम एल तक ही आपको रखना है, इससे ज़्यादा डोज आप उसे बिल्कुल भी न दें। इससे ज़्यादा डोज देंगे तो भी सरसों का तेल क्या कर सकता है कि नुकसान कर सकता है फायदे की बजाय। तो भी एक लिमिट मेडिसिन के तौर पर ही आपको सरसों के तेल का उपयोग करना है। ये कोई भी नुकसान आपकी भेड़ बकरी के बच्चे हैं उनमें नहीं करेगा। अब इनके साथ साथ आपको एक ऐसी एंटीबायोटिक जो टेबलेट आती है उस एंटीबायोटिक टेबलेट का आपको उपयोग करना है।
जो कि बहुत अच्छा रिजल्ट देती है, जो ह्यूमन कैटेगरी के अंदर आती है, जिससे हम अच्छा रिजल्ट लेते हैं। तो जिस तरह से ये आती है एंटीजेड, देखो आपको दिख रही है एंटीजेड, जो छोटी छोटी टेबलेट आपको आती है, ये एक ग्राम की एक टेबलेट आती है, जिसके अंदर नॉर्प इसके अंदर साल्ट आती है एंटीजेड के नाम से आती है, जिसके अंदर साल्ट है नॉरफ्लोक्सासिन, जिसके अंदर आता है 400 सौ एम जी एक टेबलेट में, और टिनिडाजोल आता है एक टेबलेट में 600 सौ एम जी। इस तरह से ये एक ग्राम की एक टेबलेट बन चुकी है। तो आपको क्या करना है कि जो भेड़ बकरी के बच्चे हैं उनको आपको इस टेबलेट का यानी 300 सौ एम जी से ज़्यादा उसके पेट में नहीं जानी चाहिए। जैसे छोटे बच्चे तो इसे एक टेबलेट के तीन टुकड़े कर लेने, यानी तीन टुकड़ों में आपको ये एक जो टेबलेट आती है ये आपको किसी भी मेडिकल पर मिल जाएगी, जो ह्यूमन वाला मेडिकल है वहाँ पर आपको कहीं पर भी मिल जाएगी एंटी जेड से। वह भी आपको इथिकल लेके आनी है, जिस प्रकार से जाइडस की है, अदर है, उसकी अच्छे ब्रांड की लेके आनी है। तो ये आप एक टेबलेट के तीन टुकड़े कर लेने, या जो भेड़ बकरी के बच्चे थोड़े बड़े हैं उस स्थिति में एक टेबलेट के दो टुकड़े कर लेने। तो इस टुकड़े को आपको एक टुकड़ा आपको सुबह देना है, एक टुकड़ा आपको शाम को देना है। ये लगातार आपको तीन दिन ये एंटीजेड जो टेबलेट आती है, ये भेड़ बकरी के बच्चों की डायरिया की एक रामबाण दवा है। तो आप ये टेबलेट लेकर के आएँ और भेड़ बकरी में किसी भी तरह का डायरिया हो जाता है उसको रोक लें। और यदि हो भी जाए, क्योंकि कई बार क्या होता है कि डायरिया हो जाता है तो अपने पास ही रखें। इस तरह की जो टेबलेट हैं या पेनाक्यूर है, जो सरसों का तेल तो रहता ही है, ये अपने पास रखें। जब भी यदि भेड़ बकरी के बच्चों में इस तरह की दिक्कत हो तो तुरंत आप उसे दे दें और उसे मरने से आप बचा लें, क्योंकि कई बार इस तरह की दिक्कत हो जाती है कि आपका वेटरनरी आपके पास उपलब्ध नहीं हो पाता है, दूर दराज एरिया है, कहीं पर चारागाह में लेकर के गए नहीं मिलता है, तो वहाँ पर बहुत ज़्यादा डेथ होती है। तो अपने पास ये टेबलेट साथ में रखेंगे तो जब भी दिक्कत देखने को मिलेगी तुरंत आप उसे खिला देंगे और आपके भेड़ बकरी के बच्चे तुरंत ठीक हो जाएंगे और उससे आप आसानी से मरने से बचा सकते हैं। ये सबसे सस्ता, बेस्ट और बेटर ट्रीटमेंट है, कोई भी नुकसान आपकी भेड़ बकरी के बच्चों में नहीं करेगा। तो अब आप अच्छी तरह समझ गए होंगे। तो आपको कौन से मैंने जो तीन काम बताए वह तीन काम करें और रिजल्ट अच्छा पाएँ। तो वीडियो जितना हो सकता है शेयर करें, अच्छी तरह से वीडियो देखते रहिए। Thank.